सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इबाइक गो कंपणी ने अपना लेटस्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर लांच कर दिया है उस स्कूटर का नाम है इबाइक गो रगड़ यह इसकूटर एक दमदार इलेक्ट्रिक स्कूटर है और फुल चार्ड़ में 160 किलोमीटर तक चलता है और सबसे अच्छी बात कि इसकी booking शुरू हो गई है जो कि सिर्फ 499 रुपे से की गई है इंडियन मार्केट में इलेक्टरिक बहानों की मांग तेजी से बढ़ रही है इसलिए हाल के दिनों में कई नई इलेक्टरिक स्कूटर लॉंच हुए है अब एक और वहां निर्माता e-bike go ने अपने इलेक्टरिक स्कूटर को लॉंच किया है e-bike go ने इंडियन मार्केट में रग्द नाम का एक इलेक्टरिक स्कूटर लॉंच किया है जिसमें उसने दो वेरियंट लॉंच किये हैं G1 और G1 प्लस कमपनी ने G1 एलेक्टरिक स्कूटर की प्राइस 79,999 रॉपीज रखी है जबकि G1 प्लस वेरियंट की प्राइस 89,999 रॉपीज रखी है दोनो ही स्कूटर्स फेम टू सबसीडी के साथ आते हैं और जब यह सबसीडी लागू होगी तो इसके प्राइस और भी कम हो जाएंगे और इन्हें एक आकरशक प्राइस में उतारा गया है देश में तेजी से बढ़ते इलेक्टरिक स्कूटर वाजार में अपने उत्पात को और मजबूत करने के लिए मैनुक्रेक्टरिंग कमपनी इबाई गो रगड़ एलेक्टरिक स्कूटरों के डाविंग रैंज और पर्फरमेंस पर दाव लगा रही है यह स्कूटर एक आकरशक लुक और दमदार बैटरी पैक के साथ आता है और इस इलेक्टरिक स्कूटर की बुकिंग सिर्फ 499 रुपे में की जा सकती है और बुकिंग के लिए इनकी ओफिसियल वैब साइट का लिंक हम नीचे डेस्किप्शन में दे देंगे वहाँ से जाके आप आसानी से बुकिंग कर सकते हैं अब बात करते हैं बैटरी और रेंज की रगड इलेक्टरिक स्कूटर में 2 किलो वाट की दो बैटरी मिलती है जिसे रिप्लेस किया जा सकता है यह 4G के साथ एक अच्छी IOT सिस्टम के साथ आती है इबाइ कंपनी का दावा है कि बैटरी को सिर्फ साड़े 3 घंटे में चार्ज किया जा सकता है और फुल चार्जिंग पर यह लगबग 160 किलो मीटर की दूरी तै कर सकती है अब बात करते हैं इस स्कूटर के टॉप स्पीड की तो इबाइ गो रगड इलेक्टरिक स्कूटर में एक 3 किलो बाट मॉटर मिलता है जिसकी मदद से इलेक्टरिक स्कूटर 70 किलो मीटर पर आवर की टॉप स्पीड पकड़ सकता है इबाइ गो के संस्थापक और CEO इरफान खान ने कहा है कि हम महत्पुड अध्यन और 3 साल के इंतजार के बाद भारत के सबसे टिकाव और इंटेलिजेंट और मजबूत इलेक्टरिक स्कूटर के लाउंच की गोशना करते हुए बहत खुश है बात करते हैं इस इलेक्टरिक स्कूटर के फीचर्स की तो इस स्कूटर में 30 लीटर की छमता का स्टोरेज स्पेस मिलता है इसके अलावा ये एक एंटि थेफ्ट फीचर से भी लेज है जो आपकी अनुपस्तिती में भी इसकी सुरच्छा सुनिश्चित करता है इस scooter को mobile app के जरीए दूर से ही lock और unlock किया जा सकता है इसके लिए company ने एक dedicated mobile app तयार किया है इसमें 12 अलग अलग तरह के sensors दिये गए है company ने कहा है कि 4G, BLE, Cane Bus, GPS, IRNSS, 42 Input Output, Serial Port और एक व्यापक modular sensor suit के साथ यह दुनिया का सबसे advanced 2-Watt IoT system है तो यह scooter में इंडियन मार्केट में launch हुआ है price भी इतनी जादा नहीं है जिसके अलाबा आपको इस पर subsidy भी मिल जाएगी और booking cost भी कोई जादा नहीं है तो आप इस scooter को अगर लेना चाहते हैं तो आप इसको book कर सकते हैं सिर्फ चार सुनीन यानवे में और website का link official जो website है उसका link description में दे दिया जाएगा और आप देख रहे हैं लगातार देश में डीजल और पेटरॉल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं तो ऐसे टाइम में electric vehicle ही अच्छा option है तो अगर आप इसको book करना चाहते हैं तो कर सकते हैं link description में है booking का तो काफी अच्छा scooter है फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी टाइप की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैन बाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में thanks for watching this video thanks